पावर क्या है? पावर का मतलब है सिर्फ पैसा, है ना? बट यार बायोलॉजिस्ट ही सिर्फ समझ सकता है कि असली पावर हमें कहां से आ रही है, असली पावर हमें कौन प्रोवाइड कर रहा है? Mitochondria. क्यों? क्योंकि mitochondria is the cell, is the जगह जहां पर एटीपी बनता है। और डबल मेम्ब्रेन है तो पहली बनाई हमने outer membrane, this is your outer membrane, ठीक है, this is your outer membrane. इसके बाद हम बनाते हैं बच्चों इनर मेम्ब्रेन। इनर मेम्ब्रेन ऐसी नहीं होती, इनर मेम्ब्रेन बिना एटीपी के हम सेल नहीं चला सकते, क्लियर है? और इस एटीपी के बनने को ATP formation in
Hello students, welcome back on this RAFTAAR series on this amazing platform of PhysicsWallah. तो हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम तक पढ़ लिया था बच्चों, जिसमें हमने पढ़े थे चार organelles, endoplasmic reticulum, the Golgi complex, the lysosomes and the vacuoles. और आज हम स्टार्ट करेंगे बच्चों the mitochondria, the chloroplast and ribosomes. So moving on to the very first thing, that is what is mitochondria. तो हमने ये तीन टॉपिक पढ़ना है बच्चों। तो mitochondria के बारे में पढ़ते हैं। तो नाइन्थ क्लास में पढ़ते आ रहे हैं बच्चों कि mitochondria is said to be the power house of the cell. तो ये मीम आपको देखा होगा आपने बहुत जगह पर, इस बंदे से भी आप बहुत फेमिलियर होगे, बहुत जगह पर मीम वाले पेज पे देखा होगा आपने। तो देखो यार, लोग क्या समझते हैं पावर क्या है? पावर का मतलब है सिर्फ पैसा, है ना? बट यार बायोलॉजिस्ट ही सिर्फ समझ सकता है कि असली पावर हमें कहां से आ रही है, असली पावर हमें कौन प्रोवाइड कर रहा है? Mitochondria. क्यों? क्योंकि mitochondria is the cell, is the जगह जहां पर एटीपी बनता है, और एटीपी मींस एनर्जी, और एनर्जी इसलिए हम इतने पावरफुल हैं। ये पैसा वैसा तो अलग की बात है, ठीक है। तो आओ चलो अब इसको डिटेल में पढ़ते हैं कि mitochondria है क्या। तो इस मीम से तुम्हें याद रखना है अब, ठीक है। तो mitochondria को सबसे पहले हम लिख लेते हैं बच्चों कि what is mitochondria. Mitochondria is said to be power house of the cell, power house of the cell, power house of the cell क्यों? क्योंकि it is involved in ATP production. ये भी लिख लेते हैं, it is involved in ATP production, ठीक है। सो mitochondria का जो साइज है, mitochondria का जो साइज है बच्चों, अगर एनसीईआरटी पढ़ोगे तो वहां पर उसका डायमीटर लिखा हुआ है, और उसका डायमीटर क्या लिखा हुआ है, that is point two से लेकर के वन माइक्रोमीटर, ठीक है। और अगर हम लेंथ की बात करें बच्चों तो इसका लेंथ क्या होता है? इसका लेंथ होता है वन से लेकर के फोर पॉइंट वन माइक्रोमीटर। हम ये साइज सिर्फ इसलिए डिस्कस कर रहे हैं because it is there in the NCERT, other organelle शायद हम डिस्कस भी ना करें। क्लियर है? ये तो हो गई बच्चों उसका साइज के बारे में। अगर मैं इसके नंबर के बारे में बात करूं बच्चों तो नंबर भी वेरी करता है। नंबर वेरी कर, कैसे करता है? Depending upon, depending upon physiological activity of the cell, depending upon physiological Activity of the cell, कि कोई एक सेल कितना काम कर रहा है। यार फॉर एग्जाम्पल अगर एक मुझे ज्यादा काम करना है तो ऑब्वियसली मुझे एनर्जी ज्यादा खर्च करनी पड़ेगी। तो अगर एक सेल को ज्यादा काम करना है, उसको चलना फिरना है, जैसे स्पर्म सेल है, sperm cell they have to move, तो ऑब्वियसली उसमें Mitochondria बहुत ज्यादा होंगे। तो जिस सेल के पास जितना Mitochondria, वो ये क्या दर्शाता है, वो ये दर्शाता है उसको काम कितना करना है। तो that means Mitochondria का नंबर वेरी करेगा depending on energy requirement of the cell. जिसको एनर्जी ज्यादा चाहिए उसके पास Mitochondria भी ज्यादा होंगे। Energy requirement of the cell. ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमने नंबर डिस्कस कर लिया और we know that कि जो Mitochondria होता है ये भी कैसा होता है, ये भी डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल है। That means you will have two membranes, one is outer membrane जो बाहर की तरफ होगा and one is inner membrane. इसके अलावा बच्चों अगर मैं बात करूं इसके शेप की, शेप कैसा होता है बच्चों इसका? शेप होता है सिलेंड्रिकल। सिलेंडर सबको पता होगा सिलेंडर मतलब क्या होता है, या होता है इसका शेप सॉसेज शेप। सॉसेजेस खाते हैं ना बच्चों हम, तो उसी के शेप का हमारा क्या होता है Mitochondria, या जैसा हॉट डॉग खाते हैं, ठीक है, तो that is the shape of Mitochondria. इसको स्टेन कौन करता है? इसका जो स्टेन है, स्टेन का नाम है जेनस ग्रीन। जेनस ग्रीन बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेन है with respect to the Mitochondria, क्योंकि यही सिर्फ Mitochondria को स्टेन कर सकता है, तो हम उसको बच्चों माइक्रोस्कोप के अंदर देख सकते हैं। And for this reason this stain it is said to be a vital stain. और इनकी साइज बहुत छोटी होती है तो ये बहुत इजीली दिखाई नहीं देते। Again NCERT line, it is not easily visible, not easily visible under microscope. ठीक है, तभी हमें और अच्छे से इसको देखना है तो हमें इसको स्टेन करना पड़ता है जेनस ग्रीन के साथ। So this was all about the different sizes, the length, number कैसा होता है, डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनेल है और कौन सा उनको स्टेन लगता है उनको स्टेनिंग करने के लिए। ठीक है बच्चों, हम इसको बना लेते हैं पहले। ठीक है, नॉर्मल इजी वाला डायग्राम बनाएँगे बच्चों, हम इजी वाला डायग्राम बनाएँगे जिससे हम ड्रॉ भी कर सके आसानी से। डबल मेम्ब्रेन है तो पहली बनाई हमने outer membrane, this is your outer membrane. ठीक है, this is your outer membrane. इसके बाद हम बनाते हैं बच्चों इनर मेम्ब्रेन। इनर मेम्ब्रेन ऐसी नहीं होती, इनर मेम्ब्रेन इनफोल्डिंग्स प्रेजेंट होती है। ये अंदर की तरफ ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन शो करते हैं। क्या शो करते हैं बच्चों? अंदर की तरफ finger like projections, infoldings are present. और इस इनफोल्डिंग्स को क्या बोलते हैं? नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा होगा बच्चों, ये कोई नया नहीं है। That is called as cristae. बड़े मन से बनाते थे हम बचपन में डायग्राम, नहीं?
सो इस तरीके के इनफोल्डिंग्स प्रेजेंट होती हैं। This is what, this is inner membrane, inner membrane. But ये इनर मेम्ब्रेन अंदर की तरफ धसी हुई होती है और इस धसे हुए प्रोजेक्शंस को हम क्या बोलते हैं? क्रिस्टे। अब क्रिस्टे क्या होता है? क्रिस्टे के ऊपर बच्चों यहाँ पर ऐसे नॉब लाइक कील की तरह स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं ऑल ओवर द क्रिस्टे, और इस नॉब लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं? एफ नॉट एफ वन। इसके अलावा इसका जो और नाम है इसको हम क्या बोलते हैं? एलिमेंट्री पार्टिकल्स, एलिमेंट्री पार्टिकल्स, या हम इसको और क्या बोलते हैं बच्चों? ऑक्सीजोम्स। किसी नाम से भी क्वेश्चन आ सकता है, ऑक्सीजोम्स, या हम इसको और क्या बोलते हैं? Particles of, particles of Fernandes, name of the scientist जिन्होंने इसके बारे में बताया था, एंड मोरन। ठीक है, particles of Fernandes and Moran. तो ये नॉब लाइक स्ट्रक्चर का नाम है जो ऑल ओवर द क्रिस्टे ऐसे मौजूद होता है। अगर मैं आपको डायग्राम भी दिखाऊं, एक सेकेंड, ये देखो, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये देखो इनफोल्डिंग्स हैं, कितनी सुंदर प्रेजेंट है। इस इनफोल्डिंग्स को हम क्या बोलते हैं? क्रिस्टे। और इसमें देखो ऐसे कांटे की तरह स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे हैं, that is what, that is F naught F one, जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीजोम्स। अब तुम्हारे पास तुम्हें आउटर मेम्ब्रेन मिल गई, इनर मेम्ब्रेन मिल गई, इनके बीच में स्पेस प्रेजेंट है। इस स्पेस को क्या बोलते हैं बच्चों? दो मेम्ब्रेन के बीच की स्पेस है, बीच के लिए वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं इंटर। दो मेम्ब्रेन के बीच के लिए इस्तेमाल करते हैं वर्ड इंटर, तो हम इसको क्या बोलेंगे? इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस, या हम इसको पेरी माइटोकॉन्ड्रियल स्पेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Peri mitochondrial space. अब एक ये स्पेस हो गई और एक ये वाली स्पेस हो गई। ये जो स्पेस प्रेजेंट है बीच में, इसको हम बोलते हैं बच्चों मैट्रिक्स ऑफ mitochondria. और इस मैट्रिक्स में क्या प्रेजेंट होता है? इस मैट्रिक्स में प्रेजेंट होता है एक सिंगल डीएनए, बट वो डीएनए कैसा होता है? Single double stranded circular DNA, line of NCERT. DNA कैसा होगा? एक डीएनए मौजूद होता है, बट वो होता कैसा है? सर्कुलर, और स्ट्रैंड कैसी होती है? Double stranded. इसके अलावा इनके पास और क्या मिलता है? इनके पास मिलते हैं सेवेंटी एस Ribosomes. कौन से राइबोसोम्स? सेवेंटी एस Ribosomes. ठीक है, तो इनके मैट्रिक्स में मिलता है बच्चों डीएनए और इनके मैट्रिक्स में मिलता है Ribosomes. ये तो हो गया हमारा structure of a double membrane bound organelle, that is mitochondria, जो कि बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Why? Because it is considered to be power house of the cell. Whatever we are doing, if I am speaking, you are writing, you are listening, everything requires energy and that energy is coming from a mitochondria. Clear है? इसके अलावा बच्चों जब तुम एनसीईआरटी पढ़ोगे ना, तो यहाँ पर एक और चीज लिखी हुई है हमारे एनसीईआरटी में, और वो ये चीज है कि जो mitochondria होता है ना, जो mitochondria होता है, दे हैव टू कंपार्टमेंट्स, दो कंपार्टमेंट्स उनमें मौजूद होती हैं। कौन कौन सी? एक है आउटर कंपार्टमेंट, आउटर कंपार्टमेंट, और एक है इनर कंपार्टमेंट, इनर कंपार्टमेंट। इसका क्या मतलब है? कंपार्टमेंट का मतलब क्या है यार? डब्बा, जगह। तो इस डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल में दो कंपार्टमेंट्स दिखाई देंगे। एक ये देखो, ये एक है ये वाला कंपार्टमेंट जिसको अभी हमने क्या पढ़ा, क्या बोलते हैं, इंटरमेम्ब्रेनस स्पेस। तो डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल के पास दो मेम्ब्रेन होने की वजह से दो मेम्ब्रेन के बीच में जो जगह बच रही है ना, जो कंपार्टमेंट है, इसको हम बोलते हैं आउटर कंपार्टमेंट, जिसमें क्या आ गया, इंटरमेम्ब्रेनस स्पेस। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। और एक जगह तुम्हें कहाँ दिखाई दे रही है, बीच में, तो इस बीच वाली कंपार्टमेंट जो हमारी मैट्रिक्स होती है वो किसका पार्ट हो जाता है, वो हो जाता है हमारे इनर कंपार्टमेंट का पार्ट। क्लियर है? मैं दोबारा से रिपीट कर रही हूँ बच्चों, हमारी एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है कि जो हमारा mitochondria होता है वो दो कंपार्टमेंट से डिवाइडेड है, outer and the inner. Outer में कौन सा वाला हिस्सा आता है, इंटरमेम्ब्रेनस स्पेस, और इनर में बच्चों कौन सा हिस्सा वाला आ रहा है, मैट्रिक्स, ये जो खाली स्पेस प्रेजेंट है। क्लियर है? ये तो अभी हमने देखा बच्चों कि mitochondria का स्ट्रक्चर कैसा है। यार ये तो हमने ऊपर ऊपर से देख लिया, जैसे यार किसी की फोटो देखनी है ना, किसने क्या पहना है, कौन सी घड़ी लगाई है, क्या चेन पहना है, क्या स्टाइल है, तो उसको क्या करते हैं ना, जूम करके देखते हैं, है ना। सिमिलरली अगर हम इसके इतने से स्ट्रक्चर को थोड़ा जूम करके देखें तो कैसा दिखाई देगा। चलो जूम करके देखते हैं, जूम करके देखते हैं बच्चों, कौन से हिस्से को थोड़ा जूम किया जाए। हम्म, मान लो इस हिस्से को थोड़ा जूम करते हैं, ठीक है, इस हिस्से को थोड़ा जूम करके देखा जाए। चलो आओ, वैसे भी हमारा थोड़ा ज्यादा ही इंटरेस्ट होता है जूम करने में ना, कहाँ जूम करें हम, हम जूम करके देखते हैं इधर की तरफ। चलो आ जाओ, इधर ले आते हैं, ठीक है। तो जब हम इतने हिस्से को जूम करेंगे बच्चों तो बाहर तुम्हें क्या दिख रही है, आउटर मेम्ब्रेन। बट बच्चों जो आउटर मेम्ब्रेन होती है ना, है तो बच्चों प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही ना, तो कितनी लेयर्ड होगी, डबल लेयर। तो आप देख सकते हो मैंने ये जो आउटर मेम्ब्रेन दिखाई है, आउटर मेम्ब्रेन दिखाई है, कितनी लेयर्ड है, डबल लेयर्ड। बट ये कंटिन्यूअस नहीं है। यहां पर क्या प्रेजेंट है बच्चों, पोर्स प्रेजेंट है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं पोरिन्स। फिर देखो अंदर की तरफ क्या है, व्हाइट कलर से इनर मेम्ब्रेन ड्रॉ की है, बट इनर मेम्ब्रेन किस फॉर्म में प्रेजेंट होती है, इन फोल्डिंग्स के फॉर्म में प्रेजेंट होती है। अब ये भी इनर मेम्ब्रेन है बच्चों, प्लाज्मा मेम्ब्रेन ही होगी, तो ये भी हम क्या बना देंगे, बाई लेयर बना दिया, देखो बना दिया, ठीक है। चलो लेबल कर देते हैं, ये हमारी क्या है, ये हमारी इनर मेम्ब्रेन है, क्या है बच्चों? इनर मेम्ब्रेन। और इनर मेम्ब्रेन जब ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस के फॉर्म में आ जाती है तो इसको क्या बोलते हैं? क्रिस्टे। और इस क्रिस्टे के ऊपर तुम्हें क्या दिखेंगे बच्चों? इस क्रिस्टे के ऊपर तुम्हें दिखाई देते हैं Ribosomes. इस क्रिस्टे के ऊपर तुम्हें क्या दिखाई देते हैं? एफ नॉट एफ वन के पार्टिकल्स, जिसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? जिसको हम बोलते हैं ऑक्सीसोम्स। और हम बोल रहे हैं बच्चों कि यहाँ पर एटीपी बनेगा, बनेगा ना, तो इसके पास एंजाइम्स भी होगा। तो इनर मेम्ब्रेन पर, इनर मेम्ब्रेन पर क्या चलती हैं बच्चों? इनर मेम्ब्रेन पर आप पढ़ोगे रेस्पिरेशन वाले चेन्स, रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में, यहाँ पर तुम्हें मिलेंगे रेस्पिरेटरी चेन्स, और you can say inner membrane पर क्या मिलती हैं? रेस्पिरेशन वाली एंजाइम्स। डिटेल अभी हमें यहाँ पे नहीं पढ़ना है रेस्पिरेशन का, अभी आपने सिर्फ ये पढ़ना है कि इनर मेम्ब्रेन पे वो सारी एंजाइम्स होती हैं बच्चों जो रेस्पिरेशन के लिए इन्वॉल्व हैं, ठीक है। Why? Because mitochondria is the site of aerobic respiration और you can say ATP formation, ठीक है। तो इतने हिस्से को हमने जूम करके देखा तो हमें ये दिखाई दिया आउटर एंड इनर मेम्ब्रेन। तो यहाँ से हमें एक और बात समझ में आई कि हर मेम्ब्रेन के दो हिस्से होते हैं। कौन-कौन से हिस्से होते हैं? दो हिस्से होते हैं। इससे क्या समझ में आया? ये वाला जो हिस्सा है that is the outer surface of outer membrane, ये वाला क्या है? Outer surface of outer membrane, और ये वाला क्या है? Inner surface of, inner surface of outer membrane. Same inner membrane के लिए भी हम यही बोलेंगे बच्चों, जो ये वाला सरफेस है that is the outer surface of inner membrane, और जो ये वाला सरफेस है that is the inner surface of inner membrane. और इसी इनर मेम्ब्रेन पर क्या लगा हुआ है पूरा का पूरा तुम्हारा एफ नॉट एफ वन, और कह सकते हो इसी इनर मेम्ब्रेन पर धसी पड़ी होती हैं एंजाइम्स। क्लियर है? जो क्या कराती है? रेस्पिरेशन। अब तो हमने सिर्फ यहाँ पर एफ नॉट एफ वन या ऑक्सीसोम्स लिख लिया, इसको भी थोड़ा अगर हम जूम करके देखें बच्चों, इसको भी अगर हम थोड़ा जूम करके देखें तो किस तरीके से दिखाई देता है, चलो ड्रॉ करते हैं। ये बनाया हमने उसका बेस, ठीक है, और ये बनाया हमने उसका स्टॉक, डंडी, और ये बनाया हमने उसका हेड। क्या बनाया उसका? हेड। इसको बोलते हैं एफ नॉट और बेस को बोलते हैं हेड, इसको बोलते हैं एफ वन और इसको बोलते हैं बच्चों एफ नॉट। इसीलिए स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? F naught F one. F one में प्रेजेंट होती है बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम, और उस एंजाइम का नाम क्या है बच्चों? उस एंजाइम का नाम है एटीपी सिंथेटेज। नाम से पता चल रहा है बच्चों कि सिंथेटेज, सिंथेटेज में एक वर्ड आ रहा है सिंथेसिस, दैट मींस ये एटीपी सिंथेटेज किसमें हेल्प करेगा? एटीपी सिंथेसिस में। किसमें हेल्प करेगा बच्चों? एटीपी सिंथेसिस में। एटीपी कैसे बनती है? एटीपी बनती है बच्चों जब एडीपी कंबाइन करता है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के साथ, in the presence of which enzyme? In the presence of enzyme ATP synthetase, तब जाकर के बनती है एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों? एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ये बना किससे है? ADP. What is ADP? Adenosine, adenosine diphosphate, adenosine diphosphate. और यहाँ पर आईपी किसके लिए लिखा है हमने? हमने आईपी लिखा हुआ है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के लिए। तो जब एक डाइफॉस्फेट में, डाई मतलब दो हो गया ना बच्चों, एक इसमें एक और फॉस्फेट ऐड हो जाएगा तो बन जाएगा तीन फॉस्फेट वाला एडेनोसिन, जिसको हम बोलते हैं एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और ये सब कहाँ होता है? एट में होता है, एफ वन में होता है। और कौन कराता है? एटीपी सिंथेटेज कराता है। तो यहाँ पर बच्चों हमने पढ़ा एटीपी सिंथेटेज, और एटीपी को हम क्या बोलते हैं? एटीपी को हम बोलते हैं बच्चों energy currency of the cell. क्या बोलते हैं एटीपी को? एटीपी को हम बोलते हैं energy currency of the cell, energy currency of the cell. जैसे यार बिना करेंसी के क्या ही तुम देश चला लोगे, है ना। सिमिलरली बिना एटीपी के हम सेल नहीं चला सकते, क्लियर है। और इस एटीपी के बनने को, ATP formation inside mitochondria, ATP formation inside mitochondria, it is known as oxidative, it is known as oxidative phosphorylation. Phosphorylation जो वर्ड है ना, फॉस्फोराइलेशन का मतलब होता है एटीपी का बनना। अगर वो एटीपी बनती है Mitochondria में तो that is termed as oxidative phosphorylation. Very very important thing. Direct question आता है बच्चों की ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन कहाँ चलती है, तो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन चलती है हमारे Mitochondria के अंदर। Mitochondria में भी पर्टिकुलरली कहां पर चलती है? इनर मेम्ब्रेन में। और इनर मेम्ब्रेन में भी कहां पर चलती है? क्रिस्टे में। और क्रिस्टे के पास क्या होता है? एफ नॉट, एफ वन। और मेनली कहां पर चलती है वो? एफ वन के पास, क्योंकि वहां पर प्रेजेंट है एंजाइम्स। इसके अलावा व्हाट विल स्टडी, इसके अलावा हम पढ़ेंगे बच्चों कि जो हमारा Mitochondria होता है, Mitochondria किससे डिवाइड करता है?
Mitochondria they divide by, they divide by fission. Fission मतलब टूट जाता है प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही जो पहले से है, ठीक है, फिजन होकर के हमारे Mitochondria बन जाते हैं। If I talk about matrix, तो मैट्रिक्स के पास क्या-क्या प्रेजेंट होता है बच्चों? मैट्रिक्स के पास प्रेजेंट होता है डीएनए। डीएनए के अलावा और क्या हो सकता है बच्चों? जीन एक्सप्रेशन जब होगा तो हमने पढ़ा था इसके पहले lecture में, डीएनए से आरएनए भी बन सकता है, है ना। और इसके अलावा इनके पास क्या होता है? इनके पास होता है बच्चों Ribosomes. कौन से वाले? सेवेंटी एस वाले। Next they have enzymes for TCA cycle या क्रेब्स साइकिल। टीसीए का अगर मैं यहाँ फुल फॉर्म लिखूं, वैसे इस चैप्टर से रिलेटेड नहीं है बट क्वेश्चन आ जाता है। टीसीए का काम क्या होता है? ट्राई कार्बोक्सिलिक, का पूरा नाम है ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। बच्चों हम बार बार ही कह रहे हैं ना कि इनका काम होता है रेस्पिरेशन कराना, जिसमें एटीपी बनती है, बट रेस्पिरेशन एक एंटायर न्यू प्रोसेस है, एक नए चैप्टर में तुम आप पढ़ोगे, है ना। तो यहाँ पर हम पूरा रेस्पिरेशन डिस्कस नहीं कर सकते। जब हम रेस्पिरेशन डिस्कस करेंगे बच्चों तो और डिटेल स्ट्रक्चर देखेंगे और, और फंक्शंस पढ़ेंगे रिलेटेड टू Mitochondria. यहां पर हम सिर्फ Mitochondria में स्ट्रक्चर रिलेटेड चीज पढ़ रहे हैं। तो टीसीए एक स्टेप होता है, जैसे ट्रेन के डब्बे होते हैं ना यार, एक दूसरे से कनेक्टेड, सिमिलरली जब रेस्पिरेशन चलती है तो प्रोसेस एक दूसरे से लिंक्ड होते हैं, तो उसी रेस्पिरेशन में एक प्रोसेस होता है जो कि कहाँ चलता है, मैट्रिक्स ऑफ Mitochondria में, ठीक है। इसके अलावा यार चलो डिस्कस करते हैं, दो मेम्ब्रेन तो हमने पढ़ ली। कौन कौन सी मेम्ब्रेन पढ़ ली हमने? पढ़ ली यार, इनके पास आउटर मेम्ब्रेन होती है और इनके पास कौन सी मेम्ब्रेन होती है, इनर मेम्ब्रेन। क्या इनमें कोई डिफरेंस है? Now let's talk about some differences in outer and inner membrane. Outer and inner membrane. तो अगर हम आउटर मेम्ब्रेन की बात करें यार, पहला डिफरेंस तो आपको यही दिख गया था कि आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन्स होता है, इनर मेम्ब्रेन में पोरिन्स नहीं होता। तो लिख लेते हैं, आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन्स प्रेजेंट, इनर मेम्ब्रेन में पोरिन्स प्रेजेंट नहीं होते, पोरिन्स आर एब्सेंट। यहां पर ऐसी कोई इनफोल्डिंग्स नहीं थी, क्रिस्टे क्या थे, दिखाई दिए थे तुम्हें? नहीं, तो क्रिस्टे प्रेजेंट, सॉरी एब्सेंट, और यहां पर क्रिस्टे प्रेजेंट, क्योंकि बच्चों यहां पर पोरिन्स प्रेजेंट होते हैं। पोरिन्स आर प्योर पोर्स, जिससे सामान अंदर आ सकता है, क्लियरली है ना, क्लियर है। तो सिमिलरली यहां पर वी कैन राइट कि they are more permeable. Why? Because of the presence of porins, they are more permeable, whereas यहां पर comparatively they are less permeable.
They are less permeable. अब हम बार-बार ही कह रहे हैं यार, क्रिस्टे वो जगह है जहाँ पर एफ नॉट एफ वन पड़े, पड़े हैं, और एफ नॉट एफ वन ने क्या कराया, अभी हमने पढ़ा वहाँ पर रेस्पिरेटरी चेन्स चलती हैं, वहाँ पर रेस्पिरेशन वाली एंजाइम्स प्रेजेंट है, और जब आप रेस्पिरेशन पढ़ोगे तो यू विल स्टडी कि वहाँ पर ऑक्सीडेशन रिडक्शन होता है। तो क्रिस्टे में ये लिख सकते हैं that they are the site of, they are the site of oxidation as well as reduction. Detail आप पढ़ोगे बच्चों उस चैप्टर में। अच्छा एक चीज देखो यार, हमने पहले भी पढ़ा हुआ था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर की तरफ धंस जाती है बैक्टीरिया में, मीजोसोम्स। क्यों? क्योंकि यार वहाँ पे भी रेस्पिरेशन वाले एंजाइम्स होते हैं, और एंजाइम्स बेटर कब करते हैं? जब उनका सरफेस एरिया ज्यादा हो, क्योंकि Mitochondria में भी ज्यादातर एंजाइम्स कहाँ पे प्रेजेंट है? जो रेस्पिरेशन वाले एंजाइम्स हैं वो इनर मेम्ब्रेन पर है, इसीलिए इनर मेम्ब्रेन ऐसे इन फोल्डिंग्स के फॉर्म में आ जाती है जिसको क्रिस्टे बोलते हैं, सो that इनका सरफेस एरिया बढ़ जाए और ज्यादा एफिशिएंटली काम कर सके। तो क्रिस्टे क्यों बने? क्रिस्टे बने हैं सो that वो उनका सरफेस एरिया इंक्रीज कर सके, increase surface area for better action, for efficient work. ठीक है, इसके अलावा बच्चों लेट्स टॉक अबाउट, अभी हमने डिस्कस किया कि एंजाइम्स यहाँ पर रिलेटेड टू रेस्पिरेशन जब आप पढ़ोगे तो ज्यादातर आप एंजाइम्स कहाँ पढ़ते हो? You will study in inner membrane. और क्वेश्चन पी वाई क्यू में भी आया हुआ है। तो यहाँ पर लिखना, नीचे एरो का मतलब है negligible amount, enzymes and electron carriers, enzymes and electron carriers are present towards this side. जैसा हमने ड्रॉ भी किया था, it is present towards this side. Electron carriers बच्चों तुम ईटीएस में पढ़ोगे, जब रेस्पिरेशन होता है ना हमारे शरीर के अंदर, है ना, एटीपी बनाने के लिए, तो जनरेट होते हैं इलेक्ट्रॉन्स, फिर वो इलेक्ट्रॉन्स ट्रैवल करते हैं, ट्रैवल करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की पूरी की पूरी चेन बन जाती है, उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जो भी हमें यहाँ पर नहीं पढ़ना है। तो ये सब कुछ कहाँ पर चल रहा है? ये सब कुछ चलता है बच्चों इनर मेम्ब्रेन में। तो व्हाट यू विल मार्क, अगर क्वेश्चन आता है कि एंजाइम्स और इलेक्ट्रॉन कैरियर्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, they are present in inner membrane. तुम उस रिस्पेक्ट में आउटर मेम्ब्रेन में बोल देना भैया नहीं प्रेजेंट होते। ठीक है, तो हमने, हमने डिस्कस कर लिया दोनों मेम्ब्रेन के बारे में, हमने F naught F one discuss कर लिया, हमने दो कंपार्टमेंट्स डिस्कस कर लिए, हमने मैट्रिक्स के बारे में भी डिस्कस कर लिया। ठीक है, अब हमारे पास क्या बचा है, इनके फंक्शंस पढ़ना। तो फंक्शंस की अगर बात करें यार, तो क्या-क्या फंक्शंस होगा? सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन जो हमें डिस्कस करना है regarding mitochondria, that is they are the site of aerobic respiration. फटाफट लिख लो, साइट ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन।
ठीक है, एरोबिक रेस्पिरेशन का मतलब पता होगा, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रेस्पिरेशन होना, ठीक है। डिटेल तो आप उसी चैप्टर में पढ़ोगे, मैं बार बार ही कह रही हूँ, ज्यादा नहीं पढ़ना, सिर्फ स्ट्रक्चर रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमें पढ़नी है regarding mitochondria. Apart from this बच्चों, इनका और क्या फंक्शन होता है? मसल के कॉन्ट्रैक्शन में, और जो भी सिग्नल हमें मिल रहा है, ब्रेन को मिल रहा है, नर्व सिग्नल या नर्व इंपल्स कंडक्शन, वो सब कुछ किसके थ्रू हो पा रहा है? एनर्जी तो चाहिए होगी ना यार, और कौन प्रोवाइड कर रहा है? Which is the power house of the cell, that is mitochondria. तो ये some, there are some functions which are there with respect to mitochondria. तो हमने Mitochondria डिस्कस कर लिया बच्चों, जो पहला डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल था। अब हम जो डिस्कस करेंगे, अब हम जो डिस्कस करेंगे दैट इज प्लास्टिड, ठीक है, दैट इज प्लास्टिड। तो चलो और डिस्कस करते हैं that what is plastid. Plastid, plastid is the second membrane bound organelle जो आपने याद रखना है, हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है मेरे बच्चों। सो प्लास्टिड पहला पॉइंट लिखते हैं डबल मेम्ब्रेन, क्या लिखोगे? डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल। कहां पर मिलता है प्लास्टिड? क्या बैक्टीरिया के पास है प्लास्टिड? नहीं, बैक्टीरिया के पास नहीं होता है, ठीक है। They are absent in bacteria, they are present in higher plants, they are present in higher plants along with बच्चों आप पढ़ोगे ये डाइटम्स में मिल सकते हैं because they are photosynthetic, dinoflagellates में भी मिल सकते हैं बिकॉज ये भी फोटोसिंथेटिक है। और कहां पर मिलते हैं बच्चों? ये मिलते हैं यूग्लिनॉइड्स में। अब आप सोच रहे होगे मैम बैक्टीरिया भी तो फोटोसिंथेटिक होता है तो उनके पास क्यों नहीं है? बच्चों जो बैक्टीरिया फोटोसिंथेटिक होता है उसके लिए हमने क्रोमैटोफोर्स पढ़ रखे हैं, वहां पर वी विल नॉट से कि उनके पास प्लास्टिड है, ठीक है, वहां पर वेल डिफाइंड क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट या प्लास्टिड नहीं होता है, ठीक है। इसके अलावा बच्चों इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है या तो स्टोर कराना या किसी चीज को सिंथेसाइज कराना। So what we will write, will write इनका काम होता है स्टोरेज एंड सिंथेसिस, यही दो वर्क है। कितने टाइप्स के हैं बच्चों? देयर ऑफ थ्री टाइप्स। कौन कौन से? Number one that is leucoplast. सबसे पहले हम लिखेंगे, पढ़ेंगे ल्यूकोप्लास्ट के बारे में। ल्यूको का मतलब क्या होता है बच्चों? ल्यूको का मतलब होता है व्हाइट। व्हाइट क्यों कहा जा रहा है? Because there is no pigment. यार व्हाइट कोई कलर थोड़ी है, व्हाइट अगर कलर होता, जैसे हम, हम, हम तो बोलते हैं भैया कलर है, व्हाइट कलर का सूट देना, व्हाइट कलर का दुपट्टा देना, बट व्हाइट इज डायबल, आसानी से उस पर दूसरा कलर चढ़ जाता है, दैट देयर इज नो कलर, तभी तो चढ़, चढ़ना इज वेरी इजी उसका किसी और का कलर है ना। तो व्हाइट क्यों? क्योंकि देयर इज नो पिगमेंट, क्योंकि ये ए ग्रैनम होते हैं। ए ग्रैनम का मतलब ए ग्रैनम का मतलब क्या हो गया बच्चों? ए का मतलब होता है एब्सेंट, दैट मीन्स यहाँ पर ग्रैना नहीं मिलता, grana is absent. That means कोई पिगमेंट नहीं है तो सिंथेसाइज तो ये करेंगे नहीं, है ना, पिगमेंट नहीं है इसीलिए क्या है ये कलरलेस है, तभी हमने क्या लिखा हुआ है इसको व्हाइट लिखा हुआ है, ठीक है। दैट मीन्स इनका पर्टिकुलर काम क्या होता है, स्टोरेज कराना। इनका फंक्शन क्या होता है, स्टोरेज कराना। स्टोरेज भी ये कितने चीजों की करा सकते हैं, अगर ये स्टोर करते हैं, अगर ये स्टोर करेंगे फैट, तो ऐसे ल्यूकोप्लास्ट को हम क्या बोलते हैं, ऐसे ल्यूकोप्लास्ट को हम बोलते हैं इलायोप्लास्ट। अगर ये स्टार्च को स्टोर करते हैं बच्चों, तो हम ऐसे स्टार्च के लिए वर्ड क्या यूज करते हैं, अमाइलोप्लास्ट। जैसे आपने पढ़ा होगा अमाइलेज, अमाइलेज वर्ड भी किसके लिए था, स्टार्च के डाइजेशन के लिए। तो अमाइलो वर्ड आ गया ना, समझ जाना वो स्टार्च के लिए है। और अगर प्रोटीन होगा तो ऐसे प्रोटीन स्टोरेज ल्यूकोप्लास्ट को क्या बोलते हैं, एल्यूरोप्लास्ट। सो ये तीन टाइप्स ऑफ ल्यूकोप्लास्ट हैं। ये क्या है, three types of leucoplast which is there for the storage of material, क्योंकि सिंथेसाइज कर नहीं सकते क्योंकि ए ग्रैनम पिगमेंट है नहीं, तो फोटोसिंथेटिक रोल इनका नहीं है। इनके अलावा जो दूसरा प्लास्टिड होता है बच्चों, that is chromoplast, that is chromoplast. Chromo का मतलब क्या है, क्रोमा का मतलब याद करो क्या पढ़ाया था, कलर। और कलर का मतलब है कि बच्चों पिगमेंट प्रेजेंट होंगे, पिगमेंट प्रेजेंट। कौन कौन से कलर दिख सकते हैं इन पिगमेंट की वजह से? पहले बात तो याद रखना कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट होगा। जो पिगमेंट प्रेजेंट होता है बच्चों उसका नाम होता है कैरोटिनॉइड, या यू कैन राइट कैरोटिन। और कैरोटिन कौन कौन सा कलर प्रोवाइड कर सकता है, other than green, other than green. For example red हो गया, ऑरेंज हो गया, क्या हो गया, येलो हो गया। जैसे गाजर का, टमाटर का कलर जो है वो कलर क्यों दिखाई दे रहा है, that is the presence of carotenoid, और you can say there is a presence of chromoplast जो इतना कलरफुल चीजों को, मतलब इतना कलर प्रोवाइड कर रहा है चीजों को। अच्छा एक चीज बताओ यार, टमाटर का पौधा देखा होगा सबने, नहीं देखा है तो यार देख लेना गूगल करके। हम सिर्फ टमाटर देखते हैं, फल देखते हैं रेड कलर का है, यार वो बना कैसे होगा? जब टमाटर के पौधे में बच्चों फ्लावर आता है, है ना, तो फ्लावर किस कलर का होता है, अनफर्टिलाइज्ड है। तो अनफर्टिलाइज्ड ओवरी तुम्हें व्हाइट या कलरलेस फॉर्म में दिखाई देगी। दैट मीन्स उस टाइम पे कौन सा प्रेजेंट है प्लास्टिड, ल्यूकोप्लास्ट। फिर धीरे धीरे फर्टिलाइजेशन होती है, फर्टिलाइजेशन के बाद फल दिखाई देता है, और वो फल किस कलर का दिखाई देता है बच्चों, that is of green colour. Green टमाटर, कच्चा टमाटर, तो उस टाइम पे वो ग्रीन क्यों है, क्योंकि वहां पर प्रेजेंट है chloroplast. Chloro stands for green colour. फिर वो मैच्योर होता है, पकता है, राइपेंड होता है, तो वो रेड कलर का दिखाई देता है।
है ना। और रेड कलर क्यों? क्योंकि कैरोटिनॉइड प्रेजेंट होंगे, कह सकते हो क्रोमोप्लास्ट प्रेजेंट होंगे। दैट मींस जब व्हाइट था तो ल्यूको प्रेजेंट था, ग्रीन था तो क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट था, रेड था तो क्रोमोप्लास्ट प्रेजेंट था। दैट मींस ये जो तीन टाइप्स ऑफ प्लास्टिड है ये आपस में क्या है बच्चों, interconvertible, they can convert from one type to the another type. तो क्वेश्चन आएगा कि आपस में एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकते हैं, तो यस वो हो सकते हैं, ठीक है। और तीसरा टाइप क्या है बच्चों? तीसरा टाइप होता है आपका क्लोरोप्लास्ट। क्या होता है आपका? क्लोरोप्लास्ट, जो हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। उससे पहले मैं यहां पर लिख देती हूं कि ये जो तीन टाइप्स होते हैं इनके, they are interconvertible, they are convertible from one type to one type to other, जिसका एग्जाम्पल मैंने टमाटर का पौधा लेकर के बताया आप, ठीक है। अब चलो स्टार्ट करते हैं बच्चों क्लोरोप्लास्ट पढ़ना। क्लोरो में जो वर्ड आ रहा है, क्लोरो का मतलब होता है ग्रास ग्रीन। दैट मीन्स ये किस कलर के प्लास्टिड है? ये ग्रीनिश प्लास्टिड है। ये किस कलर के प्लास्टिड है? Greenish plastid. अब ग्रीन भी एक कलर ही है ना, है ना। दैट मीन्स यहां पे भी क्या प्रेजेंट होगा बच्चों? यहां पे भी क्या प्रेजेंट होगा? पिगमेंट। बट यहां पर जो मेन पिगमेंट प्रेजेंट होता है दैट इज क्लोरोफिल। अच्छा, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि क्लोरोप्लास्ट के पास कैरोटिनॉइड भी होते हैं, यस बच्चों, मेन तो क्लोरोफिल होता है, बट क्लोरोफिल के अलावा ये एसेसरी पिगमेंट्स रख सकता है और उन एसेसरी पिगमेंट का नाम क्या है? कैरोटिनॉइड, ठीक है। तो ये मत समझना कि कैरोटिनॉइड सिर्फ यहीं पर है, carotenoid can be present inside chloroplast as well, ठीक है। इसके अलावा तुम्हें क्लोरोप्लास्ट देखने को कहां मिलेगा? तुम्हें क्लोरोप्लास्ट मेजॉरिटी ऑफ प्लांट्स में कहां पर दिखाई देता है? In majority of plants they are seen in mesophyll cells of leaf. हमने पहले भी डिस्कस किया है मीजोफिल सेल्स क्या होता है, लीव्स की सेल्स को क्या बोलते हैं बच्चों? मीजोफिल सेल्स। जो शेप होता है और जो नंबर होता है they will vary depending upon the type of species. For example algae, algae they are very microscopic. एक आम का पेड़ है तो आम का पेड़ कितना ह्यूज है, तो ऑब्वियसली जितना क्लोरोप्लास्ट आम के पेड़ में होगा एक माइक्रोस्कोपिक एल्गी में नहीं होगा। तो व्हाट वी विल राइट, जो इसका नंबर होता है नंबर वेरी करता है, जो शेप है ना, शेप भी बच्चों इसका वेरी करता है। क्या शेप होता है इसका? इसका शेप जो होता है बच्चों इट कैन बी डिस्कॉइड, जो हायर प्लांट से मिलता है। डिस्कॉइड का मतलब डिस्क लाइक, ओवल, रेटिकुलेट मतलब network like, they can be even star like, कुछ एल्गीज में they can be even star like, ठीक है, they can be even ribbon like. So shape depend करता है कौन सा ऑर्गेनिज्म है, एल्गी है, कौन सा प्लांट है, उसके हिसाब से इनका शेप भी वेरी करेगा, नंबर तो ऑब्वियसली वेरी करेगा। जैसे क्लेमाइडोमोनास में एक हो सकता है, बट एक हायर प्लांट्स में 20 से 40 हो सकते हैं पर सेल, ठीक है, क्योंकि वो हायर प्लांट है, उसको खाना ज्यादा बनाना होगा। यहाँ पे भी अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, देखो यार स्ट्रक्चर तो यहाँ पर इस स्लाइड पर बना हुआ है, ठीक है, जैसे सेकेंड ये देखो, तो यहाँ पर भी तुम्हें ऐसा दिखाई दे रहा होगा, ये भी डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो ड्रॉ करते हैं, ठीक है, तो ये भी कैसे स्ट्रक्चर है बच्चों, ये भी डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है, double membrane, double membrane bound structure, या you can say double membrane bound organelle. ये रहा, ये हमने क्या बनाया इसका सिंगल मेम्ब्रेन, एक और मेम्ब्रेन बना दो क्योंकि डबल मेम्ब्रेन है, तो क्या बना दिया हमने, ये डबल मेम्ब्रेन। तो यहाँ पर भी लिख लेते हैं बच्चों, this is what, this is outer membrane of chloroplast, और ये क्या है, ये है इनर मेम्ब्रेन ऑफ क्लोरोप्लास्ट। इनके बीच में भी स्पेस है बच्चों, इन स्पेस को क्या बोलोगे, intermembranous space, because this space is present between two membrane. यहां पर ये जो खाली स्पेस है इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं स्ट्रोमा। स्ट्रोमा में क्या दिखाई देता है, स्ट्रोमा में दिखाई देगा वही तुम्हें डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए, जैसे वहां पर था। और इसके अलावा तुम्हें क्या दिखाई देता है, seventy S ribosomes, seventy S ribosomes. फिर आप ध्यान से देखोगे बच्चों इसको अगर तो माइक्रोस्कोप के अंदर, तो तुम्हें ऐसे स्टैक स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं। स्टैक का मतलब एक के ऊपर एक, जैसे सिक्का अरेंज नहीं करते हम, सिक्का अरेंज करते हैं ना एक के ऊपर एक, या किताबें अरेंज करते हैं एक के ऊपर एक, तो स्टैकिंग, स्टैक करते हैं हम। तो यहाँ पर तुम्हें स्टैक स्ट्रक्चर दिखाई देंगे। इस पूरे के पूरे ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, इस पूरे के पूरे ग्रुप को हम बोलते हैं ग्रैना, है ना। और सिर्फ अगर हम एक की बात करें तो एक को हम क्या बोलते हैं, एक को हम बोलते हैं थैलाकॉइड। क्या बोलते हैं बच्चों, थैलाकॉइड। तो ये जितने भी ग्रैना है ना, इनका भी नंबर वेरी कर सकता है, और ये सारे के सारे ग्रैना आपस में कनेक्टेड होते हैं। क्या होते हैं बच्चों, कनेक्टेड होते हैं। और इस कनेक्शन को क्या बोलते हैं, इस कनेक्शन को बोलते हैं हम स्ट्रोमल लैमिले। क्या बोलते हैं बच्चों, स्ट्रोमल लैमिले, है ना। है तो मेम्ब्रेन ही, और मेम्ब्रेन ऐसे फॉर्म में भी हो सकती है, पढ़ा था हमने कि मेम्ब्रेन ट्यूब्यूल, सिस्टर्ने, वेसिकल्स के फॉर्म में हो सकती है। ये किस फॉर्म में है, एक लैमेलर कनेक्शंस के फॉर्म में है, ठीक है।
अच्छा, ये हमने थैलाकॉइड तो लिख लिया बच्चों, ये थैलाकॉइड भी तुम्हारी क्या है, ये थैलाकॉइड भी डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है। Let me show you the detail structure of thylakoid. ये देखो, ये हमने पूरा का पूरा एक ग्राना बनाया है जिसमें कितने थैलाकॉइड हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच। ये जो नीचे वाला थैलाकॉइड है ये दूसरे ग्रैना से कनेक्टेड है with the help of this thing, जिसको हम क्या बोलते हैं, इस कनेक्शन को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोमल लैमिला। ठीक है, अब तुम एक देखो, तुम्हें यहाँ पर दो लाइन दिखाई देगी। अगर मैं इसको अपने डायग्राम से ड्रॉ करके दिखाऊं अपने हाथ से, तो तुम्हें दिखाई देगी दो मेम्ब्रेन, तुम्हें दिखाई देगी बच्चों दो मेम्ब्रेन। ये देखो, ये, ये तुम्हारी आउटर सरफेस है। देखो फिर से यहां पर बात आ गई, outer surface of thylakoidal membrane, और जो ये वाली है that is the inner surface, inner surface of thylakoidal membrane. तो यहां से भी समझ में आ गया, जैसे हमने पहले पढ़ा था Mitochondria में कि यहां पर भी देखो मेम्ब्रेन के दो सरफेस दिखाई दे रहे हैं तुम्हें, आउटर और इनर। यहां पर भी दो सरफेस दिखाई दे रहे हैं तुम्हें, आउटर और इनर। दैट मीन्स ये जो क्लोरोप्लास्ट का हमने स्ट्रक्चर पढ़ा है बच्चों, यहां पर भी वही वाला सीन है। यहां पर भी तुम्हें वैसा ही जैसे हमने Mitochondria में पढ़ा था ना, आउटर मेम्ब्रेन का भी बात करें तो तुम्हें आउटर सरफेस दिखाई देगा, इनर सरफेस दिखाई देगा। इनर मेम्ब्रेन के रिस्पेक्ट में भी तुम्हें आउटर सरफेस दिखाई देगा, इनर सरफेस दिखाई देगा। थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन के रिस्पेक्ट में भी यही हो रही है चीज। क्लियर है? तो अब चाहे हम आगे डिस्कस करें या ना करें, समझ जाना you will have two surfaces of the membrane, जो बाहर की तरफ हो आउटर सरफेस, जो अंदर की तरफ हो दैट इज इनर सरफेस। ठीक है, फिर से आते हैं उसी स्लाइड पर, थाइलाकॉइड को थोड़ा और डिस्कस करते हैं। जैसे ये हो गया, ये देखो अंदर की भी स्पेस है, हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है, अंदर की खाली स्पेस को क्या बोलते हैं, ल्यूमेन। तो ये जो अंदर की जितनी भी खाली स्पेस है थाइलाकॉइड के अंदर मौजूद है, उसको हम बोलेंगे बच्चों ल्यूमेन। क्यों? क्योंकि वो खाली space it is enclosed by a membrane. अगर कोई स्पेस मेम्ब्रेन बाउंड हो तो उसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, ल्यूमेन। तो ये सारा हमने क्या लिखा हुआ है, ल्यूमेन। तो एक unit thylakoid, group of thylakoid को हम क्या बोलते हैं, ग्रेना, और सारे ग्रेना जिससे कनेक्टेड होते हैं दैट इज स्ट्रोमल लैमेले। ठीक है, अब अगर हम बात करें बच्चों function of chloroplast, if I talk about कि what is the function of chloroplast, what you gonna say, what you gonna say, what is the function of chloroplast, क्या है फंक्शन? सबसे पहले तो यार हम नाइन्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं that they are the site of photosynthesis. तो भैया अब हो गए हो तुम बड़े, है ना, सिर्फ फोटोसिंथेसिस से कहने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ फोटोसिंथेसिस से काम नहीं चलेगा, फोटोसिंथेसिस से पूरा का पूरा एक चैप्टर पढ़ना है। तो फोटोसिंथेसिस में हम सबसे पहले बात करते हैं, दो तरीके का प्रोसेस होता है बच्चों, एक होता है लाइट रिएक्शन और एक होता है डार्क रिएक्शन।
लाइट रिएक्शन में क्या होता है? अगर आपसे पूछा जाए लाइट रिएक्शन कहाँ चलती है, तो सबसे पहले याद रखना कि लाइट रिएक्शन की जो साइट होती है दैट is grana, क्योंकि लाइट है ना, लाइट को कैप्चर करने के लिए बच्चों पिगमेंट चाहिए होगा, है ना। दैट मीन्स यहाँ से एक जवाब आता है कि पिगमेंट कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, पिगमेंट प्रेजेंट होते हैं ग्रेना में, या तुम कह सकते हो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, थैलाकॉइड में। तो ऑब्वियसली लाइट रिएक्शन वहीं चलेगी जहाँ पर पिगमेंट है, तो कहाँ चलती है, ग्रेना या थैलाकॉइड में। तो थैलाकॉइड और ग्रेना में डिफरेंस क्या है, एक यूनिट को थैलाकॉइड, ग्रुप ऑफ थैलाकॉइड को हम क्या बोलते हैं बच्चों, ग्रेना, ठीक है। और क्या काम होता है यहाँ पर, there is the formation of, formation of ATP and NADPH2। क्या बनता है, एटीपी एंड NADPH2। यार जैसे खाना बनाना है, खाना बनाने के लिए भैया मसाला चाहिए, है ना, बिना मसाले के क्या बनाओगे, ना टेस्ट आएगा ना कुछ आएगा। क्लियरली सिमिलरली यहाँ पर भी तुम्हें क्या बनाना है, खाना बनाना है। खाना बनाना है in the form of glucose और in the form of carbohydrate, पर खाना के लिए चाहिए तुम्हें एनर्जी, मसाला। सो वो मसाला कहाँ पे बनता है, लाइट रिएक्शन में। एक बार जब मसाला तैयार हो जाए तो खाना कहाँ पर बनता है, डार्क रिएक्शन में। यार अभी हमने पढ़ा था कि Mitochondria में एटीपी बन रही है, फिर यार अभी हमने पढ़ा कि क्लोरोप्लास्ट में भी एटीपी बन रही है, क्या दोनों जगह बनती है ATP? Yes, that means phosphorylation वहाँ पे भी हो रहा है, यहाँ पे भी हो रहा है। अगर फॉस्फोराइलेशन वहाँ चल रहा है तो हम उसको बोलते हैं ऑक्सीडेटिव, और अगर फॉस्फोराइलेशन, अगर फॉस्फोराइलेशन Mitochondria में हो रहा है तो ऑक्सीडेटिव, और अगर फॉस्फोराइलेशन बच्चों क्लोरोप्लास्ट में होता है तो एटीपी की प्रेजेंस कब होगी, जब लाइट हो। तो ऐसे फॉस्फोराइलेशन को क्या बोलते हैं बच्चों, फोटोफॉस्फोराइलेशन। फोटोफॉस्फोराइलेशन ये याद रखना, ठीक है। यहाँ पर फोटोफॉस्फोराइलेशन होती है, वहाँ पर ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन होती है, ठीक है। चलो खाना बन गया, मसाला बन गया, मसाला बनने के बाद खाना बना देते हैं। पहली बात तो याद रखना कि इसकी जो एंजाइम्स होती है वो कहाँ पर प्रेजेंट होती है, स्ट्रोमा में, और वहाँ पर जब एटीपी पहुँच जाता है ये, तब जाकर के शुगर, कार्बोहाइड्रेट या ग्लूकोज सिंथेसाइज होते हैं। तो पूरा का पूरा दो स्टेप लगता है इसको कराने में। बहुत सारे बच्चों को लगता है डार्क रिएक्शन मतलब यार ये लाइट इंडिपेंडेंट होगा, ये तो सबसे बड़ा मिथ है, ठीक है। जब आप डिटेल चैप्टर पढ़ोगे इसका फोटोसिंथेसिस तो आपको समझ में आएगा यार डार्क कैसे हो सकता है बिना लाइट के। भैया पूरा प्रोसेस का नाम फोटोसिंथेसिस है, photo, photosynthesis absence of light में कैसे हो सकती है? बस डार्क नाम इसलिए दिया गया कि इसको लाइट दे दिया तो इसको सेपरेट करने के लिए इसका नाम डार्क है, है ना। अंधेरे में नहीं चलेगा खाना का प्रिपरेशन, लाइट तो चाहिए ही चाहिए because they are the step of photosynthesis, ठीक है। अब ज्यादा यहाँ पर नहीं पढ़ाएँगे क्योंकि इसके लिए पूरा एक चैप्टर पढ़ना है हमें। तो ये हो गई हमारी फोटोसिंथेसिस जो कि कहाँ चलती है, क्लोरोप्लास्ट में। अच्छा, अगर ये खाना बना रहे हैं, खाना किस फॉर्म में बनाते हैं, खाना बनता है ग्लूकोज के फॉर्म में। ग्लूकोज बहुत सिंपल शुगर है, फटाक से टूट जाता है, जब जरूरत नहीं भी पड़ा है तो सेल उसको खत्म कर जाएगा, कंज्यूम कर जाएगा। तो हम इसको स्टोर करते हैं in the form of starch. तो याद रखना कि यहाँ पर स्टोरेज भी हो सकती है स्टार्च की। जो खाना यार हम घर में बना रहे हैं, जरूरी तो नहीं सारा का सारा कंज्यूम हो जाए, हम भी स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में, है ना। सिमिलरली ग्लूकोज बनता भी है और स्टार्च के फॉर्म में स्टोर भी हो सकता है इनसाइड क्लोरोप्लास्ट। क्लियर है? तो ये बात हो गया फंक्शंस का, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फोटोफॉस्फोराइलेशन वाली बातें आपने याद रखनी है और वो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन वाली बातें याद रखनी। दोनों का मतलब होता है एटीपी बनना, बट अलग-अलग जगह पर बनती है, इसलिए अलग-अलग नाम है। So this was all about the second double membrane bound organelle, that is chloroplast. अब हम बात करेंगे नोट पॉइंट की। नोट पॉइंट में बच्चों हम जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं कि दोनों mitochondria and chloroplast, mitochondria and chloroplast दोनों को हम बोलते हैं सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल। क्या बोलते हैं बच्चों? Semi autonomous organelle. Semi autonomous organelle का मतलब क्या है यार? ये खुद से फंक्शन अपना परफॉर्म कर सकते हैं। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि फुल्ली ऑटोनोमस है, नहीं, ये कुछ प्रोटीन्स के लिए न्यूक्लियस पे डिपेंडेंट होते हैं, बट इनके पास खुद के पास Ribosomes है, देख लो दोनों के पास खुद के पास डीएनए इनका खुद का, तो आधे से ज्यादा काम ये खुद ही कर लेते हैं, इसलिए इनको बोलते हैं सेमी ऑटोनोमस। खुद से डुप्लीकेट भी कर ले जाते हैं फिजन के थ्रू, तो हम इसको क्या बोलते हैं? Self duplicating, self duplicating organelle. Reason में क्या क्या लिखेंगे, क्यों बोल रहे हैं ऐसा? नंबर वन रीजन, क्यों? They have their own DNA और आसानी से क्या बना सकते हैं उससे आरएनए, पहला रीजन। दूसरा, they have own Ribosomes, जो कैसा होता है, सेवेंटी एस Ribosomes, ठीक है। ये अब आसानी से क्या कर जाते हैं, फिजन में चले जाते हैं तो डिवाइड कर जाते हैं, ठीक है। ये खुद का अपना क्या बना सकते हैं, प्रोटीन करा बना सकते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस करा सकते हैं। तो इन सारे रीजंस की वजह से इनको सेल्फ डुप्लीकेटिंग या सेल्फ सेमी ऑटोनोमस बोला जाता है। और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है बच्चों, इंपॉर्टेंट है कि कौन से दो ऑर्गेनेल सेमी ऑटोनोमस या सेल्फ डुप्लीकेटिंग होते हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस बच्चों, ये जो Mitochondria एंड क्लोरोप्लास्ट है ना, यार आपने एक चीज नोटिस की होगी, ये है यूकैरियोटिक ऑर्गेनेल्स, पर इनके पास जो माल मटेरियल है, जो सामान है, that is what, that is prokaryotic origin. तो यहां से हम पढ़ेंगे एक एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी, कहानी एक।
इस कहानी का जो कंक्लूजन है वो कहानी ये कहती है, यार ये थ्योरी है, पहले ये हाइपोथेसिस के नाम से थी। हाइपोथेसिस मतलब ऐसा माना जाता है, और कंटिन्यूअसली किसी चीज को मानो यार वो तो विश्वास बिलीव में कन्वर्ट हो ही जाता है, मतलब एक थ्योरी बन जाता है। तो ऐसा कहा जाता है यार कि Mitochondria और क्लोरोप्लास्ट इवॉल्व कहाँ से हुए हैं? एक बैक्टीरिया से। तो बैक्टीरिया से इवॉल्व हुए हैं, that is why उनके पास जो डीएनए है और Ribosomes है वो कैसा है? प्रोकैरियोटिक है। एक बैक्टीरिया, एक बड़ा सा यूकैरियोटिक सेल था, वो एक बड़े से यूकैरियोटिक सेल ने दो बैक्टीरिया को खाया। एक बैक्टीरिया किसमें कन्वर्ट हो गया? Power house of the cell में, that is mitochondria. और एक बैक्टीरिया किसमें कन्वर्ट हो गया? क्लोरोप्लास्ट में, किचन ऑफ द सेल में। और ये दोनों कहां पे प्रेजेंट थे? यूकैरियोटिक सेल के अंदर। और यूकैरियोटिक सेल को इनसे फायदा हो रहा था, एनर्जी और खाना मिल रहा था, इनको भी फायदा मिल रहा था क्योंकि ये यूकैरियोटिक सेल के अंदर रह रहे थे। जब दोनों को फायदा होता है तो हम उसको बोलते हैं give and take, mutual relationship या सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। इसीलिए यहां से वर्ड आ रहा है सिम्बायोटिक, दोनों का फायदा, Mitochondria क्लोरोप्लास्ट और जो इस यूकैरियोटिक सेल ने उसको खाया था वो उसके अंदर चले गए थे, तो एंडो। ठीक है, तो यहां से ये पूरी कहानी तो आपसे पूछा नहीं जाएगा, आपसे पूछा जाएगा सिर्फ कि एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी क्या होती है। तो ये ये दर्शाती है कि Mitochondria, सिर्फ आपने जो याद रखना है वो लिख देती हूँ, that mitochondria and chloroplast and chloroplast are evolved from are evolved from bacteria. और इसका प्रूफ क्या है बच्चों, कहां से हमें मिला प्रूफ, क्यों साइंटिस्ट ऐसा कह पाए कि ये वहां से इवॉल्व हुए हैं? नंबर वन प्रूफ जो है कि इनके पास डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर डीएनए है, जो कहां पर होता है बच्चों? प्रोकैरियोट्स के पास होता है। इसके अलावा इनके पास जो डीएनए होता है ना, वो जिस नाइट्रोजन बेस में रिच होता है, that is guanine and cytosine. DNA हमारा चार नाइट्रोजन बेस का बना होता है बच्चों, कौन कौन से? Adenine, thymine, guanine and cytosine. हमारा जो डीएनए होता है eukaryotic DNA, that is rich in adenine and thymine. और ये वाला किसमें रिच होता है, मतलब प्रोकैरियोटिक डीएनए किसमें रिच होता है? ग्वानिन एंड साइटोसिन में। तो इनके पास जो डीएनए था वो बिल्कुल वैसा था जो उसमें प्रोकैरियोट्स में मिलता है, ग्वानिन और साइटोसिन रिच वाला। अपार्ट फ्रॉम दिस, अभी हमने देखा था कि इनके पास पोरिन्स प्रेजेंट है। बच्चों पोरिन्स हमने Mitochondria पे ड्रॉ किए थे ना, डिट्टो उसी तरीके के पोरिन्स मिलते हैं हमारे किस पे? क्लोरोप्लास्ट पे, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट भी डबल मेम्ब्रेन है, Mitochondria भी डबल मेम्ब्रेन है। अगर तुम उसको भी जूम करके देखोगे तो तुम्हें बिल्कुल Mitochondria जैसा ही दिखाई देगा कि Mitochondria पे आउटर मेम्ब्रेन पे पोरिन्स था, क्लोरोप्लास्ट के भी आउटर मेम्ब्रेन पे पोरिन होता है। और पोरिन किसका फीचर होता है? पोरिन एक ग्राम नेगेटिव का फीचर है, एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया का फीचर है। तो ये फीचर भी एक बैक्टीरिया से मिल रहा है। इसके अलावा इनके पास क्या होता है? सेवेंटी एस राइबोसोम, ये भी किससे मिलता है? प्रोकैरियोट से मिलता है। इसके अलावा और क्या होता है? They divide by fission, they divide by fission. ये सारी चीज हमें ये बताती है कि बैक्टीरिया से ही Mitochondria और क्लोरोप्लास्ट बने हैं, ठीक है, इसीलिए उनके पास जो भी सामान है that is of bacterial origin, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट है जो हमने स्लाइड पर कवर किया है। तो हमने Mitochondria और क्लोरोप्लास्ट और you can say plastid, we have discuss the double membrane bound organelle. अब हम एक ऐसा ऑर्गेनेल डिस्कस करने वाले हैं बच्चों जिसके पास कोई मेम्ब्रेन होती ही नहीं है, और अभी तक आपने गेस कर लिया होगा, that is Ribosomes. तो चलो आओ पढ़ लेते हैं Ribosomes के बारे में। नॉन मेम्ब्रेनस, नॉन मेम्ब्रेनस, और हमने इसका पढ़ा भी था, साइज भी बहुत छोटा होता है। जैसे मैंने आपको बताया था प्रोकैरियोट में जो साइज होती है that is पंद्रह बाय बीस नैनोमीटर, है ना। सो हमने वहां पे भी पढ़ा था बच्चों, that is what it is the smallest organelle. खुद भी एक ऑर्गेनेल है और दो ऑर्गेनेल के अंदर भी मिलता है, कौन कौन से? Mitochondria एंड क्लोरोप्लास्ट। इसीलिए हम इसको बोलते हैं it is organelle, it is organelle within organelle. और प्रोकैरियोट में तो मिलता ही मिलता है, यूकैरियोट में भी मिलता है। That means ये दोनों तरीके के सेल में है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, इसलिए इसको हम और क्या बोलते हैं बच्चों? यूनिवर्सल ऑर्गेनेल। इसको हम बोलते हैं राइबो न्यूक्लियो प्रोटीन्स। राइबो वर्ड क्यों लगा हुआ है बच्चों? क्योंकि ये Ribosomes के हैं, Ribosomes से राइबो न्यूक्लियो क्यों? क्योंकि अभी आप जब Ribosomes का स्ट्रक्चर पढ़ोगे तो उसमें एक टाइप ऑफ न्यूक्लिक एसिड मिलता है बच्चों। Nucleic acid there of two types, DNA और आरएनए। और आरएनए में भी कौन सा प्रेजेंट होता है इनके पास? Ribosomal RNA. तो हम ये बोल सकते हैं बच्चों that the Ribosomes they are composed of, they are composed of ribosomal RNA plus proteins, ठीक है। पहले भी डिस्कस किया था बच्चों कि इसकी दो सब यूनिट्स होती हैं, एक तुम्हें मिलेगी लार्जर सब यूनिट और एक आपको मिलेगी स्मॉलर। चाहे प्रोकैरियोटिक राइबोसोम हो या यूकैरियोटिक Ribosomes हो, Ribosomes हमेशा दो यूनिट्स में एग्जिस्ट करते हैं, बड़ी वाली साइज वाला लार्जर और छोटी वाली स्मॉलर। अगर कभी क्वेश्चन आए आपसे कोई पूछे क्या हमेशा ये दोनों चिपके हुए होते हैं? नहीं बच्चों, ये तभी चिपकते हैं जब इनको क्या बनाना हो, प्रोटीन्स बनाना हो। और प्रोटीन्स के बनने को क्या बोलते हैं? ट्रांसलेशन। पिछले क्लास में पढ़ा था हमने, प्रोटीन्स के बनने को बोलते हैं ट्रांसलेशन। और ट्रांसलेशन तभी होता है जब एमआरएनए पे क्या चिपकता है? Many Ribosomes. लिखो इस बात को फिर से। पहली बात तो आप लिखोगे कि two sub units they are joined by, two sub units are joined by एक आयन बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कौन सा आयन दो सब यूनिट्स को जोड़ता है during translation, during protein synthesis? Magnesium ion. ठीक है, सिंगल एमआरएनए पर क्या होता है? सिंगल एमआरएनए पर बहुत सारे क्या जुड़ जाते हैं बच्चों? मैनी Ribosomes. और फिर इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, ये भी हमने पिछले क्लास में किया हुआ है, that is पॉलीसोम या पॉली या पॉलीराइबोसोम्स बच्चों, पॉलीराइबोसोम्स। पॉलीराइबोसोम वर्ड क्यों इस्तेमाल है, फिर से रिवाइज करा देती हूँ, क्योंकि ये सिंगल एमआरएनए है, this is single धागा, और इस धागे पे क्या लगता है बच्चों, इस धागे पे लगते हैं बहुत सारे Ribosomes. तो आप देख सकते हो ये छोटी वाली यूनिट बनाई है मैंने और ये बड़ी वाली यूनिट बनाई है। इनको जोड़ा किसने है? इनको जोड़ा है मैग्नीशियम आयन ने। इनको जोड़ा किसने है? मैग्नीशियम आयन ने। और कब जुड़ते हैं? ट्रांसलेशन के दौरान। और इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं? पॉलीसोम और पॉलीराइबोसोम। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि पॉलीसोम और पॉलीराइबोसोम का फंक्शन क्या होता है, जिसको हमने पिछले lecture में लिखा भी हुआ है बच्चों, प्रोटीन को बनाना, ट्रांसलेशन करवाना, एमआरएनए को ट्रांसलेट करना in the form of proteins. Clear है? तो ये हमने पढ़ा है कि एक राइबोसोम होता कैसा है। अच्छा, इसको बताया किसने था? जॉर्ज पैलेड ने, है ना, इसीलिए इनको एक और नाम से जाना जाता है, that is pallid, that is बच्चों पैलेड पार्टिकल्स। ठीक है, कहां कहां पर मिल सकते हैं? ये मिल सकते हैं बच्चों ईआर पर। ठीक है, कौन से ईआर पर पर्टिकुलरली? आरईआर पर। ठीक है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। और कहां पर मिल सकते हैं बच्चों? Mitochondria में, जो भी हमने डिस्कस किया। और कहां पर मिल सकते हैं बच्चों? अभी हमने डिस्कस किया, that is chloroplast. ये किसके लिए रिस्पेक्ट में लिखा है? यूकैरियोट के रिस्पेक्ट में लिखा है। अगर मैं प्रोकैरियोट के रिस्पेक्ट में लिखूं तो हम जनरली क्या लिखते हैं बच्चों? They are associated with plasma membrane. Why? Because other organelles तो इनके पास होती नहीं है, अदर ऑर्गेनल्स इनके पास होती नहीं है। क्लियर है? अब हम डिस्कस कर लेते हैं बच्चों दो टाइप्स ऑफ राइबोसोम। कौन से दो टाइप्स है Ribosomes के? एक है इनके पास सेवेंटी एस वाला राइबोसोम और एक है इनके पास बच्चों एटी एस वाला राइबोसोम, है ना। सबसे पहले तो डिस्कस करते हैं कि ये एस क्या है, है ना। सो ये एस क्या है बच्चों? एस हम स्वेडबर्ग यूनिट को बोलते हैं, नेम ऑफ द साइंटिस्ट जिन्होंने इसके बारे में बताया था। इसके अलावा S also stands for sedimentation coefficient.
सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट या सेडिमेंटेशन हम कराते हैं ना, है ना, बचपन में किया होगा सेडिमेंटेशन पानी और मिट्टी का, है ना। सिमिलरली तुम्हें यहाँ समझना कैसे है कि इन्होंने कराया था सेंट्रीफ्यूग स्वेडबर्ग यूनिट ने, ठीक है। तो यार जैसे एक सेंट्रीफ्यूग, जैसे तुम नॉर्मल बीकर देखते हो तो उस पर मार्किंग नहीं होती, 10 एम एल, 50 एम एल, 60 एम एल, 100 एम एल मार्किंग्स देखते हो। सिमिलरली इन्होंने अपनी कैलकुलेशन के हिसाब से जब सेडिमेंटेशन कराया, जब सेंट्रीफ्यूग कराया, तो जो दो यूनिट्स थी जो जहां पर सेटल हो गई उसके हिसाब से इन्होंने नाम रखा था। जैसे एटीएस में तुम दो यूनिट्स पढ़ोगे, एक पढ़ोगे 40S जो तुम्हारी स्मॉलर वाली यूनिट होती है, और एक होती है 60 जो तुम्हारी लार्जर होती है। अब बच्चे बोलते हैं मैम 60 प्लस 40 तो 100 है, तो बच्चों यहाँ पर हम मैथ्स तो पढ़ नहीं रहे हैं कि 40 प्लस 60 is equal to 100, this is not maths. ये स्वेडबर्ग की अपनी कैलकुलेशन थी, whatever he observed after sedimentation, जो छोटी वाली यूनिट थी वो 40 एस पे आके सेटल हो गई, जो बड़ी वाली यूकैरियोटिक Ribosomes की यूनिट थी वो 60 एस थी, तो वहां पर जाकर के सेटल हो गई। तो जो इन्होंने ऑब्जर्व किया उस हिसाब से इन्होंने नाम दिया है, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट बोलते हैं। और ये इनडायरेक्टली क्या मेजर करता है, ये इनडायरेक्टली क्या, क्या मेजर करता है, it indirectly measure, indirectly measure density and density and size, ठीक है। देखो लार्जर वाली 60 और स्मॉलर वाली 40 और 80 वाली कौन सी होती है बच्चों, यूकैरियोटिक, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। 70 एस में भी तो बच्चों दो आती है, एक आता है 30 एस जो स्मॉलर यूनिट होता है और एक आता है 50 जो होता है लार्जर सब यूनिट, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि डिटेल में आपको बताऊंगी जब यूकैरियोटिक वाला स्ट्रक्चर्स पढ़ेंगे। तो देखो यहाँ पर दोनों चीजें बता दी हमने, ये भी डिस्कस कर लिया कि ये जो दोनों यूनिट्स होती हैं उसको कभी ऐड नहीं करते हैं। तो यहाँ से हमें समझ में आया कि इनको ऐड नहीं करना है, that means they are not additive. कभी भी क्वेश्चन आए ऐड करोगे भैया नहीं कर सकते इनको ऐड, हम मैथ्स नहीं हम Biology पढ़ रहे हैं, और ये जो भी कैलकुलेशंस आई है किस हिसाब से आई है, इनकी अपनी कैलकुलेशन के हिसाब से आई है। फिर हमने ये भी डिस्कस कर लिया कि एटीएस कहाँ कहाँ मिल सकता है और सेवेंटी एस कहाँ कहाँ मिलेगा। अब हम इसके स्ट्रक्चर्स को थोड़ा और डिटेल में पढ़ लेते हैं बच्चों, यूनिट्स बनाते हैं, ठीक है। ये हमने बनाया प्रोकैरियोटिक राइबोसोम और ये हम बनाएंगे अब यूकैरियोटिक राइबोसोम, ठीक है। तो यूकैरियोटिक राइबोसोम की साइज ऑब्वियसली बड़ी होगी। ये हमारा एटी एस वाला है, ये हमारा सेवेंटी एस वाला है। सेवेंटी एस में जो बच्चों छोटी वाली यूनिट है हम इसको क्या लिखेंगे, देखो थर्टी एस, बड़ी वाली को हम क्या लिखेंगे फिफ्टी एस, ठीक है। यहाँ पे भी आ जाओ बच्चों, ये छोटी वाली यूनिट को हम क्या लिखेंगे फोर्टी एस, और बड़ी वाली यूनिट को हम क्या लिखेंगे बच्चों सिक्सटी एस, ठीक है। अब बच्चों हमने पढ़ा था कि ये राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन के बने हैं, तो let's draw the ribosomal RNA. कौन कौन से राइबोसोमल आरएनए कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं बच्चों, ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसके पीछे का कोई रीजन नहीं है, you just have to learn it because it is a fact. तो जो छोटी वाली यूनिट होती है प्रोकैरियोटिक राइबोसोम की, इनके पास मिलते हैं सिक्सटीन एस राइबोसोमल आरएनए। ये राइबोसोमल आरएनए के टाइप्स है। यहां पर जो मिलता है राइबोसोमल आरएनए बड़े वाली यूनिट में, that is twenty three S ribosomal RNA. इसके अलावा एक और टाइप मिलता है that is five S ribosomal RNA. ये सब ट्वेल्थ में भी काम आएगा, ठीक है, एनसीईआरटी में नहीं है बट काम की चीज है। नेक्स्ट यहाँ पर जो छोटी वाली यूनिट है इसमें जो मिलता है that is eighteen S ribosomal RNA. यहां पर जो एक और मिलता है that is twenty eight S ribosomal RNA. फिर और क्या मिलता है बच्चों, five point eight S ribosomal RNA, five point eight S ribosomal RNA, और एक और मिलता है that is five S ribosomal RNA. तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है बच्चों, आपने सारा सारा स्ट्रक्चर देख लिया, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा राइबोसोमल आरएनए कॉमन है, तो फाइव एस राइबोसोमल आरएनए यहाँ पे भी मिल रहा है और फाइव एस राइबोसोमल आरएनए यहाँ पे भी मिल रहा है। तो ये दोनों स्ट्रक्चर हैं, एक सेवेंटी एस और एक एटी एस वाला। कौन कौन से राइबोसोमल आरएनए प्रेजेंट है, किसमें प्रेजेंट है, लार्जर और स्मॉलर, वो स्पेसिफिक होते हैं, आपको एज इट इज लर्न करना पड़ेगा। और राइबोसोमल आरएनए आर नाम क्यों है, क्योंकि Ribosomes के अंदर मौजूद है, और Ribosomes का काम क्या होता है बच्चों, प्रोटीन को बनाना, इसलिए Ribosomes को हम क्या बोलते हैं, Ribosomes को हम बोलते हैं प्रोटीन की फैक्ट्री, प्रोटीन की फैक्ट्री, ठीक है। एक और चीज, एक और चीज जो आपने ध्यान रखनी है कि जो Ribosomes है ना बच्चों, अगर ये साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है तो वो वाली प्रोटीन बनाता है जिसकी जरूरत सेल के अंदर ही है, उसको हम बाहर नहीं भेजेंगे, उसको हम सिक्रीट नहीं करवाएंगे। और ईआर वो प्रोटीन्स बनाएगा, क्योंकि ईआर किससे जुड़ा हुआ है, गोल्जी, और गोल्जी अल्टीमेटली कहाँ चला जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से एसोसिएटेड होता है, सिक्रीशन में इन्वॉल्व होता है गोल्जी, है ना। तो अगर किसी प्रोटीन को सेल से बाहर भेजना है तो that would be synthesized by endoplasmic reticulum. तो एक यहां से दो चीज हमें समझ में आई कि प्रोटीन बनाता तो है बट दो तरीके के प्रोटीन्स बनाता है, एक नॉन सिक्रेटरी जिनको सेल से बाहर नहीं जाना है, और एक सिक्रेटरी प्रोटीन्स। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। एक होते हैं नॉन सिक्रेटरी प्रोटीन्स और एक होते हैं secretory proteins. Non secretory proteins कौन बनाता है, synthesized by, it is synthesized by Cytoplasmic ribosomes, cytoplasmic ribosomes. Whereas secretory proteins कौन बनाता है? They are synthesized by the ribosomes, ribosomes present on ER, present on ER, ठीक है। फिर ईआर ये गोल्जी को भेज देगा और गोल्जी इसको सिक्रीट करा देगा out of the cell, because Golgi का रोल सिक्रीशन में भी होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो हमने पढ़ी है और ये आपने याद रखनी है, ठीक है बच्चों। तो ये हमने डिस्कस कर लिया बच्चों different functions and structure of ribosomes. Next बच्चों हम चलो इस पे क्वेश्चंस कर लेते हैं इसी बात पर। Which of the following statements about plastid which of the following statements about plastid is incorrect? Plastids are pigment containing organelles found in all plant cells and euglenoids. Yes बच्चों, ये तो सारे प्लांट सेल्स और यूग्लिनॉइड्स में होता है, एनसीईआरटी की लाइन है और हमने भी लिखी हुई है। Chloroplasts are double membrane bound with inner chloroplast membrane being more permeable. बच्चों हमने डिस्कस किया था जैसा Mitochondria में पोरिन्स प्रेजेंट होते हैं आउटर मेम्ब्रेन पर, तो क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होते हैं, और अगर क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट है तो क्लोरोप्लास्ट की आउटर मेम्ब्रेन ज्यादा परमिएबल होनी चाहिए। तो यहाँ पर इनर को लिखा हुआ है ज्यादा परमिएबल है, तो ये गलत है, आउटर मेम्ब्रेन ज्यादा परमिएबल होती है। क्यों? क्योंकि पोरिन्स प्रेजेंट होते हैं जस्ट लाइक Mitochondria, ठीक है। तो यही हमें मिल गया इनकरेक्ट, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों। Read the following statement with respect to the power house of the cell. सबसे पहले तो बच्चों आपको ये पता होना चाहिए कि power house of the cell कौन है। Power house of the cell हमारा है Mitochondria. अब इसके रिस्पेक्ट में बच्चों में बताना है कि सही स्टेटमेंट कौन है। तो पहला है दे आर इजीली विजिबल, नहीं, साइज बहुत छोटी है, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है तो इजीली दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। They are site of aerobic respiration, ये सही है। Their number per cell remains same, नहीं, नंबर वेरी। नंबर क्या करता है बच्चों? नंबर करता है vary depending upon the energy requirement of the cell या physiologically physiological activity of the cell. तो ये भी हो गया गलत, ऊपर वाला ए वाला भी गलत था। Ability to divide by fission, yes, chloroplast और Mitochondria दोनों फिजन से डिवाइड कर सकते हैं। They possess single linear, no बच्चों, they have double stranded DNA molecule, तो ये भी गलत हो गया। They have membrane infoldings called cristae, yes, ये बिल्कुल सही हो गया। तो कितने स्टेटमेंट सही हैं? तीन स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है, छह में से तीन स्टेटमेंट सिर्फ सही हैं। तो देख लो कहां पर दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं।
Mitochondria chloroplast semi autonomous as they possess सिर्फ डीएनए। देखो डीएनए लिखा हुआ है बट हम देख सकते हैं इससे बेहतर ऑप्शन है क्या, डीएनए प्लस आरएनए। हाँ इससे बेहतर ऑप्शन है ना थर्ड ऑप्शन, क्योंकि इसमें डीएनए भी लिखा हुआ है, आरएनए भी लिखा हुआ है, Ribosomes भी लिखा हुआ है। और ये तीनों रीजंस हमने नोट्स में लिखे हुए हैं कि इन तीनों रीजंस की वजह से इनको सेमी ऑटोनोमस बच्चों या सेल्फ डुप्लीकेटिंग ऑर्गेनेल बोला जाता है। ठीक है, इसके बाद चलो स्टार्ट करते हैं next question. The endosymbiotic hypothesis suggest करती है that there are similarities between eukaryotes and prokaryotes, मतलब you sorry between prokaryotes, mitochondria and chloroplast. Yes, क्यों? क्योंकि ये उससे इवॉल्व हुए हैं। चलो देखते हैं हमारे रिस्पेक्ट में आंसर क्या है। क्योंकि इनके पास प्रेजेंस ऑफ सर्कुलर डीएनए होता है एसोसिएटेड विद हिस्टोन्स। नहीं बच्चा, हिस्टोन्स तो ना Mitochondria क्लोरोप्लास्ट के पास है ना तो इनके बैक्टीरिया के पास था, तो ये तो गलत हो गया। Presence of circular DNA not associated with histones, yes ये बिल्कुल सही है। सर्कुलर डीएनए नेकेड होता है, क्यों? क्योंकि प्रोकैरियोट में भी तो नेकेड ही था। क्यों? क्योंकि हिस्टोन्स नहीं होते हैं। फिफ्टी एस Ribosomes नहीं, thirty S Ribosomes and DNA. देखो थर्टी एस और Ribosomes सिर्फ अकेला थोड़ी होता है, थर्टी के साथ फिफ्टी भी तो होता है, और फिफ्टी थोड़ी सिर्फ अकेला होता है, फिफ्टी के साथ थर्टी भी तो होता है। तो हमें सारे में से जो सबने अपना बेस्ट ऑप्शन दिखाई दिया वो कौन सा दिखाई दिया? वो दिखाई दिया बी ऑप्शन। ठीक है, यहाँ पर सेवेंटी एस था, सेवेंटी एस ज्यादा अच्छा है ना, सेपरेटली थर्टी और फिफ्टी एस से लिखना, तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन था। ठीक है, नेक्स्ट है बच्चों ये वाला। अच्छा ये है ना हमारे एनसीईआरटी रिलेटेड डायग्राम है ना, एनसीईआरटी रिलेटेड डायग्राम किसका डायग्राम है बच्चों? क्लोरोप्लास्ट का डायग्राम है, जिसमें आउटर मेम्ब्रेन देखो, ये आउटर मेम्ब्रेन है, ये इनर मेम्ब्रेन है, ये सारे के सारे क्या है? स्टैक्स हैं। स्टैक्स को हम क्या बोलते हैं? ग्रैना। एक पर्टिकुलर यूनिट को क्या बोलते हैं? थाइलाकॉइड। और देखो सारे कनेक्टेड हैं with the help of stromal lamellae. और ये जो खाली स्पेस है इसको क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा बोलते हैं। तो मैम ने लेबलिंग भी कर दी है, अब आपको सिर्फ मैच करना है उनके फंक्शन से, और फंक्शन मैच करके बाद क्वेश्चन को पढ़ोगे आप और मुझे जवाब देके बताओगे कि आपको क्या लगता है कि इसमें से सही ऑप्शन कौन सा है। ठीक है, तो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे इसका सवाल। ठीक है, और मैं आंसर्स बच्चों के देखूँगी कि बच्चे आंसर्स क्या देते हैं। क्लियर है? ठीक है, पर मुझे पूरी उम्मीद है बच्चों कि तुम सारे बच्चों का ये हो जाएगा, because ये एनसीईआरटी फिगर है तो कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। ठीक है, अच्छा मैम ने ना एक होमवर्क दिया था इसके पहले वाले क्लास में, वो होमवर्क ये था यार कि तुम्हें बताना था कि को ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन कहाँ होती है, है ना। पोस्ट कहाँ होती थी? गोल्जी में होती थी। को का मतलब क्या होता है बच्चों? साथ साथ। तो प्रोटीन्स बनते कहाँ हैं? ट्रांसलेशन का मतलब बनना, को का मतलब साथ। तो प्रोटीन्स कहाँ पर बनते हैं बच्चों? प्रोटीन्स बनते हैं हमारे ईआर में, आरईआर में, तो उसके साथ ही साथ वो मॉडिफाई भी हो सकते हैं। दैट मीन्स मॉडिफिकेशन शुरू हो जाती है ईआर में। तो जब ईआर वाली मॉडिफिकेशन होती है उसको हम को ट्रांसलेशनल बोलते हैं। जैसे कोलीग्स होता है ना, साथ में काम करने वाले लोग, तो वहीं साथ में हो रहा है को ट्रांसलेशन। जब बाद में हो गोल्जी में पहुँचने के बाद, दैट इज पोस्ट ट्रांसलेशनल, ठीक है। सो यस, तो वैसे तो मुझे पता था तुम लोगों ने कर लिया होगा, है ना। ये क्वेश्चन तो मुझे नहीं लगता तुम लोग कर नहीं पाओगे, बिकॉज एनसीईआरटी में ये डायग्राम है, मैच द फॉलोइंग तुम कर सकते हो। मैं देखूँगी कितने बच्चों के सही जवाब हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं बच्चों, रिविजन करके आना है, तब तक के लिए bye bye and take care.